I've ridden it for over 120 kilometers since morning और शाम तक जब तक हमारी होगी तब तक लगभग उतनी ही किलोमीटर और चला लूंगा, मतलब 250 किलोमीटर के आसपास में चला लूंगा। बट 120 किलोमीटर के बाद में काफ़ी कुछ मुझे इसके बारे में पता पड़ा है और एंड जब होगा तब उसके बारे में भी पता पड़ेगा। बट मोटे-मोटे तौर पर जो आपका भी सवाल है वो ये कि Hero Maverick 440 जो कि टेक्निकली चचेरी बहन या स्टेप सिस्टर है हार्ले डेविडसन X440 की, क्या इन दोनों में एक्चुअली फ़र्क है? क्योंकि फ्रेम सेम है, इंजन सेम है, काफ़ी कुछ हार्डवेयर सेम है। Is it better in quality, is it better to ride, क्या इसकी खास बातें हैं, क्या इसके बिग positives हैं, क्या थोड़े negatives हैं, उन सब चीज़ों की बात करेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार, खमागड़ी दिव्य सज्जनों, my name is Vikas Yogi, you are watching icn studio and here is everything that you need to know about the brand spanking new Hero Mavrick 440.
In the depths of silence, where echoes remain, you were the sunrise, and I was the rain. A collision of souls, opposing in flight. I was the darkness, you yearned for the light.
Alright, so the first things first, it's got the same trellis frame जो कि आपको हार्ले डेविडसन X440 में मिलता है। और क्यों अलग होगा? ऑफ कोर्स क्योंकि को डेवलप की है दोनों मोटरसाइकिल्स। हीरो का हालांकि कहना है कि उन्होंने मैवरिक 440 जो है इसका डिज़ाइन वगैरह, इनफैक्ट डेवलपमेंट जो है इसका पहले शुरू हुआ था, but then Harley of course wanted their product to go first and Hero agreed to it और इसी वजह से वो आ गया। बट मोटे मोटे तौर पर दोनों में ट्रेलिस फ्रेम आपको मिलता है। और हालांकि इट्स नॉट एज एक्सपोज जैसे कि हम कई ट्रेलिस फ्रेम में देखते हैं कि थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपोज्ड होता है। It's rather kept simple, minimalist इन्होंने रखा है। इनफैक्ट ओवरऑल जो डिज़ाइन है उसे भी मिनिमलिस्ट रखा है। जब आप फ्रंट से देखते हो तो लगता है कि हाँ गाड़ी ना काफ़ी खूबसूरत बन रही है। नियो रेट्रोज देखे हैं वैसा वाला शेप नजर आता है। फ्रंट से एक्चुअली काफ़ी अच्छी लगती है, स्पेशली एकदम फ्रंट वाला जो पूरा लुक आप जब इसकी हेडलाइट देखोगे एलईडी, और ये जो टैंक देखोगे, ये एक्सटेंशंस देखोगे टैंक के, जो श्राउड्स आप बोलते हो, उसको देखोगे खूबसूरत नजर आती है। इनफैक्ट यहाँ तक भी काफ़ी खूबसूरत नजर आती है। It's just the rear part जहाँ पर मुझे लगा कि थोड़ी कमी रह गई, मतलब वो half hearted sort of attempt मुझे लगा। बट डिज़ाइन एक सब्जेक्टिव चीज़ है, हो सकता है आपको ये पसंद आए। बट एक चीज़ जो डेफिनेटली आपको पसंद आएगी अगर आप हार्ले डेविडसन X440 देख कर आओगे और उसको देख कर आओगे, this one feels slightly better in terms of quality और प्रोपोर्शंस में। हर चीज़ मेटल का इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पे इस चीज़ की बात कर लीजिए, ये फ्रंट में फेंडर जो होता है उसकी बात कर लीजिए, बहुत सारी जगह पर, कुछ कुछ जगह पर पास प्लास्टिक यूज हुआ है, बट मोस्ट जगहों पर आपको मेटल का इस्तेमाल नजर आएगा। इनफैक्ट ग्रैब हैंडल है, इसके अंदर भी आपको मेटल का इस्तेमाल नजर आता है। This is close to 191 kgs। ये 3 किलो जो है वो हल्की है अगर आप हार्ले डेविडसन X440 से कंपेयर करोगे। पर एक चीज है, इसकी जो टॉर्क फिगर है वो हार्ले डेविडसन से 2 एनएम कम है। वहां पे 38 न्यूटन मीटर्स आपको मिलता है, यहां पर आपको 36 न्यूटन मीटर मिलता है। बट वो चीज जो है वो निगेट हो जाती है या गायब हो जाती है या फिर इतनी रेलेवेंट नहीं रहती है, क्योंकि इसका वेट कम है तो टॉर्क टू वेट रेशियो है जो वो बहुत ही आसपास हो जाएगा। सस्पेंशंस की बात कर लूँ, सस्पेंशंस जो है, अभी मैं सिर्फ आपको हार्डवेयर की इंफॉर्मेशन बता रहा हूँ। सस्पेंशंस फ्रंट वाले जो हैं ट्रेडिशनल टेलीस्कोपिक दिए हैं जो कन्वेंशनल है। मोस्टली आप क्लासिक मोटरसाइकिल्स में देखते हो, जैसे रॉयल एनफील्ड जो है वो अपनी एक आध मोटरसाइकिल को छोड़ दो तो अपनी सारी मोटरसाइकिल्स के अंदर टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ही देते हैं। अब आप बोलोगे जब हार्ले डेविडसन में आपने ज़्यादा एडवांस सेटअप दिया, यूएसडी दे दिया है, तो यहाँ पे क्यों नहीं दिया आपने? देखिए दो चीज़ है, एक तो ये हीरो है, दूसरी चीज़ इसको क्योंकि ये हीरो है तो इसको कॉस्ट इफेक्टिव भी बनाना था, and that's why it is way more affordable than your Harley Davidson X440। But हाँ, टेलीस्कोपिक दिया गया, 43 mm का है। uh, पीछे की साइड वही डुअल शॉक एब्जॉर्बर्स दिए गए हैं। अब सस्पेंशन चलाने में कैसे हैं नहीं है वो मैं जब परफॉर्मेंस वाला पार्ट आएगा उसमें बताऊंगा। रही बात टायर्स की, तो जहां हार्ले डेविडसन में आपको 18 इंच का फ्रंट टायर मिलता है, यहां पर आपको 17 इंच का मिलता है। फ्रंट 17 है, पीछे भी 17 है। हार्ले डेविडसन में भी पीछे वाला 17 ही आता है, बट फ्रंट वाला थोड़ा बड़ा है तो थोड़ा ज़्यादा प्रेजेंस वाइज वो थोड़ा सा बेहतर I think आपको लग सकता है। And before I start riding it again, मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ। सबसे पहले, सबसे इंपॉर्टेंट, दोनों पाँव मेरे नीचे टिक रहे हैं, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। 803 mm की सैडल हाइट है और ये एक ऐसी हाइट है जिसमें मोस्ट जो जनता होगी इंडिया की उनके लिए कंफर्टेबल रहने वाला है। तो वो एक्चुअली उसमें भी दिक्कत नहीं थी, हार्ले डेविडसन में भी वो भी थोड़ी लो स्लंग है, थोड़ा क्रूजर स्टाइल में बनाया गया है, वैसा आपको दिया गया है। बढ़िया, वेरी कंफर्टेबल। और मिड सेट आपके फुट रेस्ट दिए गए हैं, तो थोड़ा कंफर्टेबल पोजीशन देने की कोशिश की है, ऐसा कमिटेड वाली नहीं दी है because it's not a sports sports motorcycle, it's not a sport motorcycle, it's more like एक नियो रेट्रो जिसके अंदर आपको फील रेट्रो वाली हो और आपके आपको चलाने में ज़्यादा कंफर्टेबल हो। अगेन वही रेट्रो स्टाइल या फिर क्लासिक स्टाइल जो आप बोलते हो। इंजन की बात कर लेता हूँ मैं, अभी मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि इंजन कौन सा है। इंजन एग्जैक्टली वही 440 सीसी का ऑयल कूलर के साथ में जो इंजन आता है, एयर ऑयल कूल्ड जिसको हम बोलते हैं, वो इंजन आपको दिया गया है। और लगभग लगभग 27 bhp की पावर आपको ये देता है और 36 न्यूटन मीटर्स का मैं आपको टॉर्क बता ही चुका हूँ। So this is a long stroke engine और पहली बार हीरो ने अपने इतिहास में लॉन्ग स्ट्रोक इंजन बनाया है। इसका मतलब है कि ज़्यादा रिलैक्स्ड राइडिंग को ध्यान में रखकर इन्होंने बनाया है। लंबे स्ट्रोक का मतलब ये होता है कि आप हायर गियर में अगर कम स्पीड भी कर रहे हो तो आप इजीली कर सकते हो। रिलैक्स्ड राइडिंग के हिसाब से इस इंजन को रखा गया है। अब ओवरऑल ट्यूनिंग कैसी है सस्पेंशन की, मैं थोड़े ख़राब रास्ते पे भी लेके जाऊंगा। उसके अलावा इंजन कैसा परफॉर्म करता है, किस लेवल पर आकर ये वाइब्रेशंस आपको देता है और क्या ओवरऑल मेरे फीडबैक है, क्या आप इसे 250-300 किलोमीटर एक दिन में कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, उन सब चीज़ों की बात मैं इसको 120 किलोमीटर चलाने के बाद में आपको बताऊंगा।
I go straight from the bank, gassing up the tank, cranking up the radio, playing old Hank, and it ain't that long till I'm back at the I'm rolling up the truck down at the dock. It's time to do some cruising, baby. Get a little stuck. It's a Saturday joyride. First and East is the spot.
Right, another 50 kilometres मैंने और चला ली है और थोड़ा और जाना है तो लगभग लगभग 200 किलोमीटर से ऊपर ईजीली ये हो जाएगा। बट अभी इतनी चलाने के बाद में ये you know salt flats में चलाने के बाद में, रोड पे चलाने के बाद में, थोड़े कर्वी, थोड़े पहाड़ों वाले रास्ते पे चलाने के बाद में, all I can tell you is that it is one of the most comfortable motorcycles to ride as long as you have good roads, या फिर ज़्यादा अनडुलेशंस ना हो, ज़्यादा गड्ढे ना हो, तो उस हिसाब से आपको ये motorcycle बहुत ज़्यादा स्टेबल लगेगी। स्ट्रेट रोड स्टेबिलिटी जो है वो बहुत शानदार है इस motorcycle की। इनफैक्ट कर्व्स पे भी, despite the fact that it's not a monoshock, जो यूजुअली हम थोड़ा मॉडर्न सेटअप देखते हैं कि मोनोशॉक होता है फिर एडजस्टेबल होता है, इनफैक्ट आगे यूएसडी सेटअप्स होते हैं, तो जो यूजुअली आप थोड़े से परफॉर्मेंस ड्रिवन मोटरसाइकिल्स में uh, देखते हो, वो यहाँ पे नहीं होने के बाद भी, क्योंकि सस्पेंशन की ट्यूनिंग को इस हिसाब से थोड़ा स्टिफ किया गया है, इतना थोड़ा सा हार्ड रखा गया है, जिससे कि आपको स्टेबिलिटी जो है बहुत अच्छी हो। अगर आप स्ट्रेट रोड गन कर रहे हो then you will definitely have a lot of fun. और क्योंकि जैसे मैंने बोला कि लॉन्ग स्ट्रोक इंजन है, तो हमने गियर चेंज नहीं किया, मतलब I kept it से फोर्थ गियर में मैं लगभग 30, 31, 28 की स्पीड भी कर रहा था। फिफ्थ गियर में मैं 42 से लेकर, मतलब 36 से लेकर 42 के बीच में कर रहा था, तो बहुत ही ज़्यादा ट्रैक्टेबल आपको फील होगी, तो उस हिसाब से बहुत अच्छी है। ऑल्सो थकान अगर आपको होगी वो तभी उस केस में होगी जब आप ख़राब रास्ते पे जा रहे हो। तो अगर आप सोच रहे हो कि इसको आप ख़राब रास्ते पे भी ले जाओगे, थोड़े गड्ढे वाले रास्तों पे भी ले जाओगे, सो कॉल्ड ऑफ रोडिंग कर लोगे, तो वो आप ना कीजिए, क्योंकि उसके हिसाब से इसके सस्पेंशन हैं नहीं। ऑल्सो चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार आर पी एम तक इसका जो इंजन है वो काफ़ी स्मूथ रहता है, क्योंकि ये लॉन्ग स्ट्रोक इंजन है तो आपको टॉप एंड में कुछ नहीं मिलता है। इनफैक्ट रेड लाइन जो है वो लगभग छः हज़ार आर पी एम पे आ जाती है, और जो बज़ आपको फील होते हैं वो पाँच हज़ार आर पी एम के आसपास ही फील होने लग जाते हैं, जो कि थोड़ा बहुत प्रॉब्लमेटिक कई लोगों के लिए हो सकता है। अगर आपको वो आ, लगता है कि भैया चार सौ सीसी का इंजन है तो उस हिसाब से काम करना चाहिए। देखिए चार सौ सीसी का इंजन तो है, बट ड्यूक 390 का इंजन नहीं है या हुस्कवाना का इंजन नहीं है। It's more relaxed engine. आप सौ के आसपास, पिचानवे सौ के आसपास एकदम रिलैक्स्ड रहोगे। जो आपका आरपीएम है, अगर आप फिफ्थ सिक्स गियर में हो, it hovers around 2500 RPM, 2500 RPM के आसपास, 2000 से 2500 आरपीएम के आसपास रहता है। तो आप आराम से दो से ढाई हज़ार आरपीएम पे इसको चलाइए, 90 से 100 की स्पीड आप कीजिए, कहीं कोई दिक्कत आपको इस motorcycle में चलाने में नहीं होगी। द मोमेंट आपको लगता है कि 400 सीसी का मैं तो भैया पी लूँगा इसको, मैं इसको मतलब ढंग से चलाऊंगा और टॉप एंड पे चलाऊंगा, बट टॉप एंड इसका है ही नहीं honestly. So it's a motorcycle जो कि लो एंड टॉर्क आपको बहुत अच्छा देती है। It's a motorcycle जो कि मिड पे बहुत अच्छी है, बट ऊपर की तरफ टॉप एंड में कुछ है नहीं आपके लिए। हीटिंग इशू, स्पेशली हम रन ऑफ कच्छ में हैं और इस टाइम पर गर्मी होना शुरू हो जाती है, ऐसी कोई फीलिंग मुझे अभी तक ज़्यादा आई नहीं है। हल्का फुल्का गर्म ऑफकोर्स, क्योंकि मैं पूरा टाइम पे I was gunning it all the time, क्योंकि बहुत लंबा सफ़र तय करना था। Still it felt better. वैसे ग्राउंड क्लियरेंस ठीक ठाक है, 175 एमएम के आसपास आपको ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं आई है। बट स्टिफनेस की वजह से अगर आपने से 120 किलोमीटर की राइड की है, 100-120 किलोमीटर की, तो आपको एक ब्रेक पक्का लेना पड़ेगा, क्योंकि आपको थोड़ा बैक में फील होने लग जाएगा आपको, you know, और क्योंकि जब आप थोड़े लंबे टाइम के लिए चलाते हो तो बैक के साथ साथ हाथों में हल्का फुल्का दर्द जो है वो आपको फील होने लग जाता है। बहुत अच्छे अर्गोनॉमिक्स है, कहीं पे कोई कन्फ्यूजन नहीं है, हर बटन की पोजीशन जो है it's placed you know really well. The only thing, instrument cluster जो है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बहुत ही छोटू है, और अगर मैं टर्न बाय टर्न नेविगेशन लगाया तो उसमें कुछ नज़र ही नहीं आएगा आपको। मैंने टर्न बाय टर्न नेविगेशन इसी वजह से लगाया क्योंकि इतनी सी लिटरली मतलब धागे भर <laughs> आपके पास जगह है जहाँ पे आप टर्न बाय टर्न नेविगेशन आप देख सकते हो, बट बहुत छोटा सा है। वहीं पर अगर आप हार्ले डेविडसन एक्स फोर फोर्टी की बात करोगे तो उसमें राउंड आता है पूरा, और डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मतलब स्क्रीन तो ऑलमोस्ट सेम ही है, पर आ, वो एरिया ज़्यादा आपको ऑफर करता है, यहाँ पे वो चीज़ नहीं है। तो overall dynamics wise, despite the fact that it's it's a more relax motorcycle, आपको डायनामिकली अच्छी लगेगी आ, और आप ठीक ठाक स्पीड्स कर सकते हो। What I could do at least on the ये जो सॉल्ट फ्लैट्स हैं, जो एकदम वीरानी सी जगह है, यहाँ पर I could touch about 132 133 kilometres, you know, और अगर मेरे से कम वेट है आपका तो आप थोड़ा ज़्यादा और कर पाओगे, but that is the speedometer. Speedometer का एरर भी अगर आप निकालो तो लगभग लगभग आप मान सकते हो कि 125 127 के आसपास इसकी टॉप स्पीड आप आराम से निकाल सकते हो। अगर मेरे वेट के हो, मेरे वेट से ज़्यादा हो तो आप इजीली 130 के ऊपर इसको लेके जा सकते हो। बट परफॉर्मेंस तो अच्छी है, बट ब्रेक्स कैसे हैं क्योंकि वो भी आपको साथ देना चाहिए। फ्रंट ब्रेक तो एक्चुअली बहुत अच्छा काम करता है मोस्टली जो मैंने यूज़ किया, बट रियर ब्रेक जो है वो उतना ज़्यादा रीअश्योरिंग आपको फीलिंग नहीं देता है। I wish थोड़े से और ज़्यादा बेहतर होते ये। ऑल्सो जब आप रियर ब्रेक इस्तेमाल करते हो और अगर हल्का फुल्का भी लूज सैंड है तो your bike tends to go here and there, so that could could have been slightly better. But in a motorcycle जिसका टॉप एंड वेरिएंट लगभग लगभग ढाई लाख के आसपास आपको ऑन रोड पड़ेगा, उसमें ट्रैक्शन कंट्रोल आपको नहीं मिलता है। कोई भी मोड्स इनफैक्ट इन्होंने दिए ही नहीं है। हार्ले डेविडसन के साथ भी सेम किया था, बट I was expecting कि क्योंकि इन्होंने कहीं पे कॉस्ट कटिंग की है तो कहीं पे कुछ एक्स्ट्रा दे सकते थे, वो चीज़ इन्होंने नहीं की है, तो वो मिस आउट करती हुई आपको नजर आएगी। But now the final words, is it the best 400cc motorcycle out there? While it may not be the best motorcycle, but the basics are absolutely correct. जो सारे बेसिक्स हैं motorcycle के, जो अर्गोनॉमिक्स हैं, जो ओवरऑल हार्डवेयर दिया गया है, जो फिट एंड फिनिश लेवल्स हैं, वो एक्चुअली अच्छी खासी है।
बस अगर ये दस एक हज़ार रुपये और सस्ता इसको कर देते हैं, आई विश ये 1.90 लाख पे इसको स्टार्ट कर देते और टॉप एंड वेरिएंट दो दस के आसपास बंद हो जाता, which I was expecting. But मेरी एक्सपेक्टेशन तो दस हज़ार रुपये थोड़ा महंगा इन्होंने ऑफकोर्स इसे प्राइस किया है, जो कि मैंने फर्स्ट लुक वीडियो में कहा था। अगर आप प्राइस वाले फैक्टर से ज़्यादा परेशान नहीं हो, अगर आपको लगता है कि उतना आपका बजट है, तो आप डेफिनेटली ले सकते हो। मॉडर्न सेटअप नहीं मिलेगा, बट आपको रिलैक्स motorcycle चाहिए जिसमें आप अपनी आ, मतलब एज अ फैमिली व्हीकल या रोज़ ऑफिस जाना हो आपको, या फिर अपनी गर्लफ्रेंड के साथ घूमने जाना हो, बीवी के साथ घूमने जाना हो, तो आप डेफिनेटली जा सकते हो, वो भी कंफर्टेबल रहेंगे। बस ख़राब रास्ते में थोड़ा स्लो आपको जाना है, that's the only thing that you need to remember. Other than that fuel efficiency की बात कर लेते हैं, अदरवाइज मेरी जान ले लोगे आपकी माइलेज कितना है। देखिए मुझे ऐसा लगा इसका माइलेज ना चौबीस पच्चीस के एम पी एल आपको मिल जाए तो बड़ी बात होगी। मैं क्योंकि आज बहुत ज़्यादा गन कर रहा था, so I could extract about twenty two K M P L, but अगर आप थोड़ा और आराम से चलाओगे तो पच्चीस छब्बीस के एम पी एल के आसपास की इसकी फ्यूल एफिशिएंसी आपको मिल जाएगी। बाकी प्राइसिंग दस हज़ार कम होती तो सोने पे सुहागा हो जाता। तो यही मेरे फर्स्ट इंप्रेशन है इस motorcycle के बारे में। कभी लंबे टाइम के लिए चलाएंगे तब इसके बारे में और ज़्यादा बात करेंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना और शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much people for watching this video.